Salman Khan इनको bollywood का बैड बॉय बोला जाता है, सब इनसे डरते हैं। लेकिन आज एक ऐसे इंसान के बारे में बताती हूँ जिसने पुलिस के सामने सलमान का मर्डर करने की बात बोली है। Lawrence Bishnoi, ये नाम आपने पिछले कुछ टाइम में काफी सुना होगा। सिद्धू मूसेवाला मर्डर केस का डायरेक्ट कनेक्शन इनके गैंग से जुड़ा हुआ है। तो फिर Salman Khan से इनकी क्या दुश्मनी है, वो भी ऐसी की बात मर्डर तक पहुंच गई। बात चौबीस साल पीछे 1998 में शुरू होती है, जब Salman Khan पे काले हिरन का शिकार करना और इलीगल तरीके से हथियार रखने का केस होता है। अब ये जो काला हिरन है, ब्लैक बक, इसको बिश्नोई कम्युनिटी अपने भगवान जाम्बा जी का री इनकारनेशन मानती है। अब कहानी सीधा पहुंचती है 2018 में एक न्यूज चैनल के कैमरा पे। पुलिस जीप में बैठा हुआ Lawrence Bishnoi खुल्लम खुल्ला धमकी देता है Salman Khan को जोधपुर में मारने की, जब होगा सबको पता लग ही जाएगा। फिर 2020 में मुंबई पुलिस ने बताया कि इसी गैंग का एक मेंबर सलमान के घर की रेकी कर रहा था। चार लाख की बंदूक भी खरीदी थी सलमान पे गोली चलाने को। और अब फिर से सलीम खान को एक चिट्ठी मिली है जिसमें तुम लोगों का मूसे वाला कर देंगे लिखकर धमकी दी गई। इस बार सलमान भी काफी Serious है, इसीलिए एक पर्सनल सिक्योरिटी टीम और एक बुलेट प्रूफ कार खरीदी है उन्होंने।